और यह बड़े इंपॉर्टन वेस्टेंग एंट्रेस्टेंग मुश्किल नहीं है लेंदी है कॉंसेंटरेशन कॉंसेंटरेशन के साथ करने वाला कॉष्टेंट नाश्ण इंकम बाई इंकम एगस्पेंडेशर में बहुत ही सारे कॉंपोनेंट्स है तो बड़े अराम से ध्यान से सुनेंगे एक एक करके रीड करते हैं सालरीज इन वेज़ेज इन कैश तो आई मतलब इंकम मेथर्ड में यूज़ोगा इं मतलब एक्सपेंडेशर में यूज़ोगा तो इतने लंबे जोड़े जब पहले तो आपको ये आई ए कर देना चाहिए सेग्रीगेशन इसे ट्रांसफर फिल्मेंट्स टो किसी की भी हों इंक्लूड नहीं होंगी इंकम में इंकम मेंश होती है हम देखेंगे कहां से कहां जाने के लिए यूज़ोगी ये कर वर्जम में आजाएगा तो टाक्षिज निकारने में कॉंपन्टेशन ऑफ वर्कर्स इन काईंड अमें उपर utan काईंड तो तो मटन्जेशन ओव इंप्लोइज का परटे कॉंपन्जेशन ओव का पार्टे बहुतिक अप्री में में कंप्रीसीयेशन नहीं होता यह आपको एन फाइए ही दे रखा है एंट्रेस्ट इंकम मेथर्ड में ओपरेटिंग सर्प्लस का कॉंपोनेंट गवर्मेंट एक्सपेंडिचर और गुड्जन सर्विसेज तो गवर्मेंट फाइनल कंजम्शन पर्विप्षन एक्स्पेंडीचर एक्सपेंडिचर मेंड़ीचर कंजब्शें केृपनेंट और परैवेट्ट फाइनल इस पाक्षट के एकश्ट का मदोर्मेंट ओपरेटिंग सेग्टेट wife और वाईट पर यहलों अच्छा नहीं लग रहा चलो इंकम अफ सेलफ इंप्लोईड मिक्स्ट इंकम होती ने ट तो इंकम में आ जाएगा थिक है ना मिक्स्ट इंकम अन्डिस्ट्रिबुटेड प्रॉफिट्स इंकम मेन चाहिगा डिविडेंड इंकम में जाएगा export और यह कहाए change in stock export और import expenditure में आएगा इडिशन टू स्टॉक चेंज इंस्टॉक expenditure में आएगा social security by employers अब ध्यान से देखना कि क्यों लिखना जरूरी है income method के दो components उपर आ गए एक component इतनी दूर आ गया तो यह compensation सब्सक्राइब करने वाला सब्सक्राइब करेंगे तो पहले क्या निकलेगा डॉमेस्टिक इंकम ndp at fc compensation of employees plus rent rent interest profits plus mixed income plus mixed income compensation employees rent interest profits plus mixed income compensation of employees compensation of employees which is in cash which is in kind and employers contribution to one nine nine seven plus ninety five one nine nine seven plus ninety five plus employers contribution is fifty four plus rent one thirty two plus interest नाइन्टी टू प्लस प्रॉफिट्स आप जहां से देखना प्रॉफिट में आपको अंडिस्प्रॉफिट आपका प्लस प्लस रीटेंड डर्निंग्स रीटेंड डर्निंग्स कितने हैं ट्वेंटी सिक्स और मिक्स्ट इंकम है क्या इंकम ऑफ सेल्फ एंप्लोई यह थी मिक्स्ट इंकम 264 तो एक तो कॉंपोनेंट्स इतने सारे उपर से अमाउंट्स भी उन्होंने जाब उचके तेड़े मिटे बड़े नहीं हैं बट ध्यान देने वाली जीज़ें 1997 प्लस 95 प्लस 54. तो इंकम प्लोई 2146 प्लस 1329 प्लस 211 237 236 प्लाव इसे ने 237 प्लस 264 अब डरेक्ली इन प्लस प्लस 237 प्लस 264 अब टू एट सेवन वन तो इसेटल होगे तो एट सेवन वन टू एट सेवन वन करोड यह एंडी प्लाव सी हमें चाहिए नाशन इंकम चेकर दियांसे देखेंगे CRA and MP and FC is NDP and FC प्लस एट सेवन प्लस एट सेवन ऊस एट सेवन प्लस एभ आये ने फैक्टर इंकम नेट फैक्टर इंकम हाँ वो था ना इंक्रीज वाला यह रहा नेट फैक्टर इंकम अबराट फिफ्टी तो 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 नाइन टू-3 करोड जो एन एंट्वी एट एफ सी तू-923 करोड जो इंकम मेटेट से निकल गया सरे एकस्पेंडिचर से भी कर दो फ्लीज ठीक है बटा वैसे तो आप अपने आप कर लेते लेकिन पोई बात नहीं एकस्पेंडिचर में क्या निकलेगा पहले जी डीपी एंटी क्या होता है प्राइवेट फाइनल गों मेंट फाइनल क्रॉस्ट टो मेस्टेक प्लस नेट एकस्पोर्ट प्राइवेट फाइनल कंजम्शन 74 ब्रॉस्टिक व्रमेशन ग्रॉस्टिक व्रमेशन प्रॉस्टेक चापिटल फेर मेशन आपनेशन स्या फॉर्मेशन चाहिए सब्सक्राइब 100 plus 7 net exports exports minus imports 900 minus 323 900 minus 323 so 1805 plus 574 2379 plus 107 plus 677 8577 577 2379 plus 107 plus 577 3063 3063 crores GDPMP हमें तो क्या चाहिए सर NNVATFC GDPMP gross से नेट पे जाना है माइनस डेप्रिसीएशन प्लस NFIA माइनस NIT GDPMPS 306 माइनस डेप्रिसीएशन काहां है डेप्रिसीएशन 81 बीड मेखो गया NFIA NFIA कितना था 52 Net Indirect Taxes Indirect Taxes or Subsidies 200 minus 89 3063 minus 81 plus 52 3034 minus 111 2923 2923 crores national income by expenditure method 2923 crores मजजदार question question number 37